भारत के सबसे खतरनाक जानवर। नंबर एक, सांप। सांपों की ऐसी बहुत सी प्रजातियाँ हैं जो अपने जहर से पल भर में किसी की जान ले सकती हैं। इनमें से कई प्रजातियाँ भारत में पाई जाती हैं। एक अनुमान के मुताबिक सांपों के कारण भारत में प्रत्येक साल पाँच हज़ार लोगों की मौत हो जाती है। इसके पीछे अंधविश्वास भी एक प्रमुख कारण है, क्योंकि सांपों के काटने के बाद लोग अस्पताल की जगह साधु या ओझा से अपना इलाज कराने लगते हैं। नंबर दो, टाइगर। ये भारत का दूसरा सबसे खतरनाक जानवर है। भारत में प्रत्येक साल 800 से हज़ार ऐसे मामले सामने आते हैं जब बाघ इंसानों पर हमला करता है या उन्हें अपना शिकार बना लेता है। इस मामले में सुंदरबन के टाइगर स्टॉप पर हैं, जिन्हें मानव भक्षी टाइगर भी कहा जाता है। नंबर तीन, हाथी। भारत के खतरनाक जानवरों में हाथी भी शुमार है। प्रत्येक साल जहाँ शिकारी दांतों के लिए हाथियों को मारते हैं, वहीं भारत के अलग अलग हिस्सों में हाथी द्वारा सोइयों लोगों को मार दिया जाता है। नंबर चार, बिच्छू। भारत में बिच्छू की छब्बासी प्रजातियाँ पाई जाती हैं। इनमें पचास प्रजातियाँ बेहद ही खतरनाक होती हैं, जो किसी की भी जान ले सकती हैं। इनकी वजह से प्रत्येक साल चौबासी से सौ लोगों की मौत हो जाती है। नंबर पांच, मच्छर। मच्छर अपने दंश के कारण कई अलग अलग रोग फैलाते हैं, जिनकी वजह से पूरे विश्व में लाखों लोगों की मौत हो जाती है। मच्छर के कारण फैलने वाले मलेरिया और डेंगू की वजह प्रत्येक साल भारत में भी सैकड़ों लोगों की मौत हो जाती है। नंबर छह, कुत्ते। भारत के प्रत्येक इलाके में अक्सर आप आवारा कुत्तों को घूमते हुए देख सकते हैं। ये कुत्ते चलते फिरते मौत से कम नहीं है। भारत में कुत्तों के कारण प्रत्येक साल सौ से भी ज़्यादा लोगों की मौत होती है। वहीं इनके काटने की वजह से आए दिन हज़ारों लोग अपना इलाज कराने अस्पताल में भर्ती होते हैं। नंबर सात, भालू। भारत के हिमालय में काले और भूरे भालू मिलते हैं। इनमें ब्लैक भालू बिना किसी कारण के लोगों पर हमला करने के लिए जाना जाता है। यह सुबह में लोगों पर सबसे ज़्यादा हमला करता है। हालाँकि इसकी वजह से प्रत्येक साल कितनी मौत होती है, इसका आंकड़ा मौजूद नहीं है। नंबर आठ, मगरमच्छ। ये भी भारत के सबसे खतरनाक जानवरों में से एक है। प्रत्येक साल यह कई लोगों को अपना शिकार बना लेता है। हालाँकि आंकड़े मौजूद नहीं हैं। बता दें कि भारत में सबसे ज़्यादा मगरमच्छ कावेरी नदी में पाए जाते हैं। नंबर नौ, बंदर। क्या आप सोचते हैं कि बंदर किसी की जान नहीं ले सकते हैं? तो आप गलत हैं। प्रत्येक साल बंदरों की वजह से भी कई लोगों की मौत हो जाती है। बंदर लोगों पर हमला कर घायल कर देते हैं, जिसकी वजह से मौत तक हो जाती है।